Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 17 ऑफ सितंबर के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks के लिस्ट, जिनके अंदर अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है बीएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। और इस स्टॉक को मैंने बार-बार आपको रिकमेंड किया है। यहाँ पे ये निकला था तब भी मैंने आपको बोला था, यहाँ पे जब आया था तब भी मैंने आपको बोला था कि ये हमारा टारगेट होगा और ये जो गैप एरिया है ये बहुत जल्द फील होगा। और इस वीक के लिए Swing Trading के लिए ये स्टॉक मैंने आपको रिकमेंड भी किया है। और आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा ये जो हाई है, लाइफ हाई, इसने लगभग 525 पॉइंट की 18% की, सवा अठारह परसेंट की तेजी की है। और आप देख सकते हो कि मैं इसको अभी भी होल्ड के लिए बोल रहा हूं। क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे की स्टोरी सुनाता हूं। तो इस स्टॉक को आप स्विंग के लिए होल्ड कर सकते हो, ले सकते हो अगर डिप के अंदर मिले तो, ठीक है। Intraday के अंदर आप काम कर सकते हो, Intraday के लिए रख सकते हो कल तक के लिए, ठीक है। अब मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आप देख सकते हो कि फ्राइडे को, लेट फ्राइडे आप देख सकते हो कि जो एनएसई है उसके ऊपर एक को लोकेशन का कोई केस लग रहा था, तो सेबी ने उस केस को क्या कर दिया है, यहाँ पे खारिज कर दिया है। उसके ऊपर लग रहा था, ठीक है। तो सेबी ने एनएसई के ऊपर केस लग रहा था उसको खारिज कर दिया है और एक तरीके से उसको बाइज्जत बरी कर दिया है एनएसई को सेबी ने। अब इससे क्या हुआ कि एनएसई का जो आईपीओ है वो आने के बहुत चांस बन गए और ये आईपीओ आ सकता है, पूरे पूरे चांसेस हैं। अब एनएसई का अनलिस्टेड जो यहाँ पे मार्केट है उसके अंदर शेयर का प्राइस है बासठ सौ रुपए के करीबन। पहले यहाँ पे अनलिस्टेड मार्केट के अंदर एनएसई के अंदर सेलिंग प्रेशर आ रहा था, एनएसई के अंदर अनलिस्टेड है उसके अंदर यहाँ पे सेलिंग आ रही थी, यहाँ पे बिकवाली है वो हो रही थी। लेकिन जब ये न्यूज निकल करके आई कि सेबी यहाँ पे कोलोकेशन केस है उसके अंदर एनएसई को बाइज्जत बरी कर चुका है, तो अब वहां पे कोई सेलर ही नहीं बचा है, सब लोग होल्ड करके बैठे हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो बीएसई लिस्टेड है तो चौंतीस सौ रुपए का उसका भाव है। अब इस स्टॉक को जब तक यहाँ पे एनएसई का आईपीओ नहीं आता तब तक आप प्लीज होल्ड करके रखिए, ये साढ़े चार हजार पांच हजार तक भी जा सकता है, इस चीज को आपको नेगेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको यहाँ पे डिप आ सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेना है वो चीज आपको नहीं बोलनी है। तो अब यहाँ पे हम इनके जो Intraday की हम बात करें तो Intraday के अंदर ये अगर आपको कल चौंतीस सौ पचपन रुपए के ऊपर मिले तो आप इसमें एंट्री कीजिएगा। पैंतीस सौ रुपए पहला टारगेट बनेगा, पैंतीस सौ पचास रुपए दूसरा टारगेट बनेगा एंड चौंतीस सौ रुपए आप इसके अंदर स्टॉप लॉस लगा के रख सकते हो। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक हमारा है वो है आनंद सॉरी अदानी ग्रीन, ठीक है। अदानी ग्रीन के अंदर आप देख सकते हो कि इसके अंदर भी काफी दिनों से कंसोलिडेशन चल रही है यहां से, और ये कंसोलिडेशन का यहाँ पे एक कंप्लीशन हो रहा है, ये ब्रेकआउट दे चुका है। अब ये जो स्विंग है ना, ये स्विंग निकलेंगे तो इसके अंदर ब्रेकआउट का कंफर्मेशन यहाँ पे हो जाएगा। तो ये स्विंग निकलेंगे उससे पहले इनको यहां तक जाना पड़ेगा। तो Intraday के अंदर हम यहाँ पे 1935 के ऊपर निकले तो एंट्री कर सकते हैं। 1955 पहला टारगेट बनेगा, 1975 दूसरा टारगेट बनेगा एंड जो स्टॉप लॉस इसके अंदर लगाएंगे 1921 का स्टॉप लॉस बनेगा। तो ये हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है पीसीबीएल, फिलिप्स कार्बन ब्लैक। इसके अंदर भी एक तेजी आपको देखने को फिर से मिल सकती है, काफी अच्छी तेजी हुई। यहाँ पे पुल बैक फिर से तेजी, यहाँ पे कंसोलिडेशन टाइप का हो रखा है, चार्ट पैटर्न टाइप का बना रखा है। तो चार्ट पैटर्न की अपर साइड की जो ट्रेंड लाइन है वहां तक ये जा सकता है। तो Intraday के अंदर 510 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा, 515 एंड 520 यहाँ पे दो टारगेट बनेंगे, 506 ये स्टॉप लॉस बनेगा। तो ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है प्राज इंडस्ट्री। प्राज इंडस्ट्री के अंदर आप देख सकते हो कि काफी अच्छी तेजी के बाद में यहाँ पे इसने कंसोलिडेशन किया था, ये एक करेक्शन करके ब्रेकआउट दिया था, वापस से नीचे आया, वापस ऊपर जाकर के डबल टॉप क्रिएट करके नीचे आया था। अब ये वापस आप देख सकते हो कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है या कि जो ये डबल टॉप है, ठीक है, डबल टॉप है, उस डबल टॉप के ब्रेकआउट के ऊपर जाकर के सस्टेन कर रहा है। तो वापस से एक इमीडिएट रेजिस्टेंस यहां पे मिलेगा, उसके बाद में ये जो डबल टॉप क्रिएट किया था वहां तक ये जा सकता है। तो Intraday के अंदर 760 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा, 767 पहला टारगेट बनेगा, 772 दूसरे टारगेट बनेगा एंड जो स्टॉप लॉस 755 का आपका बनेगा। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है नेशनल एल्यूमिनियम नालको। इसके अंदर काफी अच्छी एक तेजी थी, उसके बाद में यहां से करेक्शन की शुरुआत आप मान सकते हो और यहां से करेक्शन की, उसके बाद में आप देख सकते हो कि अब इसने वापस से एक अप ट्रेंड की स्टार्टिंग कर चुका है। यहां पे आप देख सकते हो कि ये जो स्विंग बना है, स्विंग जो यहाँ पे लो बना है, इसने यहाँ पे प्रीवियस स्विंग लो है उसको ब्रेक नहीं किया है और अपर साइड के अंदर ब्रेकआउट कर चुका है। ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है। हो सकता है कि ये इसको रिटेस्ट करने के लिए आ जाए, लेकिन अगर Intraday में जाता है तो यहां से अपसाइड आपको देखने को मिल सक, मिल सकती है। तो 190 के ऊपर आप एंट्री कीजिएगा, 192 एंड 194 ये दो टारगेट होंगे 188 का आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो इस वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks हैं वो डिस्कस किए हैं। हमने यहाँ पे एंट्री, टारगेट और स्टॉप लॉस क्या लगाना है ये सभी चीजें डिस्कस की हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.